राहु सर्वाधिक पापग्रह, छायाग्रह। पिछले दिनों मैंने आपको केंद्राधिपति दोष के बारे में समझाया। कल के राशिफल में एक और प्रश्न का जवाब दिया कि क्यों पापग्रह केंद्र में आकर के शुभ फल देते हैं। अब एक प्रश्न खड़ा हो जाता है कि अगर मेरी जन्म कुंडली के केंद्र में राहु बैठे हैं तो इसका मतलब है यह बहुत शुभ फल प्रदायक है। जब आपने कहा कि केंद्र में पापग्रह शुभ फल देते हैं तो केंद्रगत राहु बहुत शुभ फल प्रदाता बनना चाहिए। इस विषय को समझना होगा। इसमें कहीं कोई संशय नहीं कि दशमस्थ राहु को मैंने सदैव अच्छा कहा, बाकी के बचे तीन भाव, सप्तम भाव, चतुर्थ भाव और लग्न, लेकिन सम्मिलित करके चारों केंद्रों को जरा समझिए। मैं सबसे पहले बता दूं, अगर आपके मन में यह प्रश्न उत्पन्न होता है, अगर आपकी कुंडली में ऐसी स्थिति है तो निसंदेह यह प्रश्न उत्पन्न होगा कि फिर मेरी कुंडली के केंद्र में राहु बैठे हैं तो ये राहु शुभ फल प्रदाता बनेंगे क्योंकि सर्वाधिक पापग्रह हैं। प्रिय दर्शकों, अगर आप ज्योतिष को सीख रहे हैं, समझ रहे हैं, तो आज का विषय आपको विचार करने योग्य, आपके लिए विचारणीय है, आपको इसे समझना चाहिए। निसंदेह अगर राहु आपके केंद्र में है तो शुभ फल प्रदाता बनेंगे। केंद्रगत राहु जातक को धनी बनाते हैं, साहसी और बलवान बनाते हैं, दयालु बनाते हैं, क्रूर भी बनाते हैं। ऐसा जातक निम्न श्रेणी से प्रारंभ करके उच्च श्रेणी तक पहुंचने वाला होता है। फिर से सुनिए और समझिए कि ऐसा जातक जिनकी जन्म कुंडली के केंद्र में राहु हैं, जातक को धनी बनाएंगे, साहसी बनवाएंगे, बनाएंगे, बलवान बनाएंगे, दयालु बनाएंगे, जातक के अंदर क्रूरता भी होगी। निम्न से उच्च श्रेणी तक ऐसा जातक पहुंचेगा। विशेषकर अगर लग्न में बैठे हों ऐसे राहु तो जातक के चेहरे पर, सर पर कट का कहीं निशान तो अवश्य ही लगा देते हैं। राहु का लग्नगत होना जातक के सर पर या चेहरे पर कहीं ना कहीं कट का निशान बना देते हैं। ऐसे जातक को वो रोगी भी बना करके रखते हैं। मूल मुद्दा ये नहीं है। मूल मुद्दा तो यह है कि ये जो अच्छाइयां मैंने बताई, निसंदेह केंद्रगत राहु आपको ये देंगे, तो फिर खराबी क्या होगी? और राहु पापग्रह हैं तब तो फिर केंद्र के चारों में से कहीं भी बैठे हों तब तो अच्छा ही अच्छा है। नहीं नहीं, इसी को समझना है। राहु छाया ग्रह है और ये जिसकी राशि में बैठेंगे उसके समान फल देते हैं। अब समझिए इस बात को कि अगर जिसकी राशि में ये बैठ करके फल दे रहे हैं उसका राशिपति बलवान अवस्था में बैठा है तब तो केवल राहु अच्छा ही फल देंगे। हालांकि इसका भी दूसरा पक्ष मैं तब भी समझाऊंगा आपको।
लेकिन अगर जिसकी राशि में बैठे हैं राहु, उसका राशिपति पीड़ित अवस्था में, कमजोर अवस्था में, अस्त अथवा मृत अवस्था में है, तब ये राहु कोई शुभ फल प्रदाता नहीं बन पाएंगे। मैंने जितनी अच्छी बातें कही वो नहीं होगा। एक और तथ्य और तर्क कि मान लिया जाए कि राहु केंद्रगत हैं, जिसकी राशि में बैठे हैं उसका राशिपति बलवान है, तब तो राहु हर प्रकार से अच्छा होगा शत प्रतिशत। पर एक छोटी सी बात और भी है, वो क्या है? तो राहु विच्छेदात्मक ग्रह हैं और सर्वाधिक विच्छेदात्मक ग्रह हैं। इनका मूल जो स्वरूप है, मूल जो प्रभाव है, वो विच्छेद कराना ही है। तो केंद्रगत रहेंगे तो निसंदेह वो चीजों को तो देंगे, इसमें कहीं कोई संशय नहीं। मैंने कहा ना, निम्न से उच्च श्रेणी तक पहुंचने वाला जातक होगा। लेकिन केंद्र की अगर हम बात करें तो हर भाव से किसी न किसी से हमारा रिश्ता जुड़ा हुआ है। जैसे सप्तम से हमारा दाम्पत्य जुड़ा हुआ है, चतुर्थ से माप, दसम से पिता, और व्यक्तित्व यानी लग्न से सब कुछ जुड़ा हुआ है। आपके लग्न से सब कुछ। याद रखिएगा कि जन्म कुंडली के बारह में से ग्यारहों भावों से हर भाव से कुछ न कुछ विचार किया जाता है, हर भाव से कुछ न कुछ विचार किया जाता है। लेकिन लग्न एक ऐसा भाव है जिसे देखा जाए तो गुप्त त्रिकोण भी कहते हैं। लग्न एक ऐसा भाव है जिससे सब कुछ विचार किया जा सकता है। तो लग्नगत राहु और बाकी के जिन भावों से रिश्ता जुड़ा हुआ है, रिश्तों पर इनका असर बराबर पड़ेगा और रिश्ते टूटेंगे, यानी रिश्तों में विच्छेदात्मक स्थिति उत्पन्न होगी, चाहे वो अच्छी स्थिति में हो बुरी स्थिति में हो। हर अवस्था में रिश्ते को यह विच्छेद की तरफ ले जाएंगे, इस बात को नोट करके रखिए। आप जब किसी कुंडली का अध्ययन कर रहे हो, अपनी जन्म कुंडली का अध्ययन कर रहे हो, तो इस बात का आपको ख्याल रखना है कि राहु केंद्रगत हैं तो आपको अच्छा परिणाम बताना है, जिस राशि में बैठे हैं उसका राशिपति बली अवस्था में है तो आपको शुभ परिणाम बताना है। लेकिन रिश्ते की बात आएगी, राहु जिस भाव पर दृष्टि डाल रहे हैं वहां से जो रिश्ता जुड़ रहा होगा उस रिश्ते में विच्छेदात्मक स्थिति उत्पन्न होगी या जातक के जीवन में उस रिश्ते से संबंधित परेशानी होगी। अर्थात मां के घर को देख रहे हैं तो जरूरी नहीं है कि मां से रिश्ता टूट जाए। अब यह भी देखना होगा कि चंद्रमा कैसी स्थिति में है। अगर चंद्रमा बली स्थिति में है तो फिर कहेंगे कि मां का स्वास्थ्य सदैव खराब रहेगा, या मां के हड्डियों में जोड़ों में दर्द की शिकायत बनी रहेगी, या मां के की मानसिक मां को मानसिक अशांति बनी रहेगी, मां को कोई ना कोई रोग बना रहेगा, घर में कलह का वातावरण बनेगा। अब यहां गौर करिए कि धन, सुख, बल सब दे रहे हैं, लेकिन अगर मैंने चतुर्थ की चर्चा की, जैसे चतुर्थ पर राहु की दृष्टि है, तो घर में कलह रहेगा। हमें इस बात का सदैव ध्यान रखना है कि जातक के जीवन में धन संपदा तो है, भौतिक सुखों से संबंधित जितनी चीजें चाहिए वो जातक के जीवन में है, लेकिन जातक के जीवन में वो एक शांति नहीं है जिस शांति को पाने के लिए इंसान कोई भी मूल्य देने को तैयार रहता है, वो शांति उसको प्राप्त नहीं करने देंगे ये। तो अगर आपकी जन्म कुंडली के केंद्र में राहु बैठे हैं तो इस बात को नोट करिए, निसंदेह मैंने जैसा सूत्र समझाया केंद्राधिपति दोष में कि पापग्रह शुभ फल देते हैं, राहु निसंदेह शुभ फल प्रदायक बनेंगे। लेकिन ये बातें भी जो आज मैंने बताई आपको नोट करके रखनी।